Hello guys, welcome back to my channel. तो आज शेयर किया है आपके साथ आलू की बहुत ही शानदार रेसिपी। तो चलिए बनाते हैं। सबसे पहले यहाँ पे हमने आधा ग्लास पानी ले लिया है गर्म करने के लिए एक बर्तन में, और उसमें डाल देंगे हल्का सा नमक, यानी आधा टीस्पून नमक डाल देना है, और डाल देंगे एक से दो चम्मच रिफाइंड ऑयल। अब ये पानी जब हल्के से गर्म हो जाए तो इसमें डाल देंगे मेजरिंग के हिसाब से एक कप सूजी, और चम्मच चलाते हुए इसे अच्छे से पकने देना है ताकि ये फूल के ऊपर आ जाए। जब तक के लिए हम यहाँ पे आलू को कीस लेते हैं। हमने यहाँ पे एक कप सूजी पे तीन मीडियम साइज़ के आलू ले लिए हैं। लगभग सूजी पक चुकी है, तो अब इसे गरम-गरम ही हम एक बाउल में इस तरीके से शिफ्ट कर देंगे और हाथों में हल्का सा ऑयल लगा के इसे हमें इस तरीके से मुलायम सा डो बना लेना है। सूजी काफ़ी सॉफ्ट हो चुकी है। अब जो आलू को हमने कीस लिया था, अब सूजी में आलू को ऐड कर देंगे। याद रहे आलू में बिल्कुल कोई गुठलियाँ ना रहे। तो देख सकते हैं बिल्कुल बराबर आलू सॉफ्ट हो चुके हैं, अच्छे से किस चुके हैं। अब हल्का सा और नमक डाल देंगे। पहले से सूजी में नमक है तो आलू में बहुत कम सा नमक डाल देना है। और यहाँ पे डाल देंगे एक टीस्पून चिल्ली फ्लेक्स और एक टीस्पून खड़ा धनिया, जो हल्का सा हमने दरदरा सा कूट लिया है। अब डाल देंगे आधा टीस्पून सफ़ेद तिल और बारीक कटा हुआ हरा धनिया। यह हरे धनिए की क्वांटिटी आपको ज़्यादा रखना है। अब इसे हाथों से अच्छे से सब मिक्स कर लेंगे और इसका सॉफ्ट सा डो बना लेंगे और हल्का सा इसमें ऊपर से तेल का हाथ लगा देंगे। अब ये परफेक्ट बन चुका है हमारा मिक्स। तो इसकी बड़ी बड़ी सी इस तरीके से लोई ले लेना है। सबसे पहले एक लोई ले लेंगे हम और इस तरीके से इसे चौकी में रख के हमें हल्का सा तेल या हल्का सा सूखा आटा लगा लेना है, डस्टिंग कर लेना है और इसे इस तरीके से बिल्कुल इस तरीके से बना लेना है। अब एक चाकू ले लेंगे और बराबर साइज़ के इसके हम इस तरीके से टुकड़े कट कर लेंगे।
फ्राई करने के लिए आप इसके कोई भी साइज़ बना सकते हैं। अब यहाँ पे एक फॉर्क ले लिया है हमने और सारे नाश्ते में इस तरीके से हम इसे प्रेस करते हुए डिज़ाइन बना लेंगे। बहुत ही अच्छी लगेगी और ये फ्राई होने के बाद बहुत अट्रैक्टिव लगेगी और आप बच्चों को बहुत पसंद आने वाली है। तो बहुत इजी तरीके से और झटपट बनके ये रेडी हो जाती है। तो देखिए सारे नाश्ते में इसी तरीके से हम बना लेंगे। दूसरी तरफ हमने ऑयल गर्म होने के लिए रखा है। बिल्कुल मीडियम फ्लेम पे ऑयल हमको गर्म कर लेना है और ऑयल हल्के से गर्म हो जाए तो एक एक करके सारा नाश्ता इसमें डाल देंगे और मीडियम फ्लेम पे इसे पकने देंगे ताकि बाहर से बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी हो जाए और अंदर से ये पक जाए। अब एक साइड से काफ़ी अच्छे से फ्राई हो चुका है तो इसे उलट पलट कर लेंगे और गहरा रंग आने तक अच्छे से फ्राई होने देंगे। तो ये नाश्ता बहुत ही अच्छा फूला फूला सा बना है। इसी तरीके के बाकी के भी नाश्ते बेल लेंगे और इन्हें तेल में अच्छे से फ्राई कर लेंगे। अब तेल निथारते हुए नाश्ते को हमें निकाल लेना है। परफेक्ट बन चुका है ये। देख सकते हैं कितना अच्छा कलर आ चुका है। तो गर्मा गर्म इसे सर्व करेंगे। तो बिना कोई झंझट के फटाफट तैयार होने वाला और बहुत ही कम सामान से क्रिस्पी सा नाश्ता तैयार है। ये अंदर से बहुत ही सॉफ्ट और ऊपर से क्रिस्पी बन चुका है। तो टोमेटो केचप के साथ सर्व करें। और रेसिपी पसंद आती है तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिए, चैनल को शेयर सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि आने वाली हर वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंचे। Thanks for watching this video.